हेलो स्टूडेंट्स, आज economics का second chapter sector of the Indian economics में हम division of sector as organised and unorganised sector के बारे में जानेंगे, यानी असंगठित और असंगठित के रूप में क्षेत्रकों का किस प्रकार से विभाजन हुआ इसके बारे में जानेंगे। तो ऑर्गेनाइज्ड ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर को समझने के लिए हम एग्जाम्पल के रूप में कांता और कमल के वर्क पर विचार करते हैं। हमारे बुक में दिया गया है कांता और कमल का वर्क किस प्रकार का है, उसको समझने के लिए। तो कांता है जो एक ऑफिस में काम करती है और वह सुबह साढ़े नौ बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक ही ऑफिस में रहती है। वह क्या है, रेगुलर रूप से एवरी मंथ में उसको सैलरी मिलती है और उसे वेतन के साथ साथ उसे सरकारी नियम के तहत प्रोविडेंट फंड्स यानी भविष्य निधि तथा मेडिकल और भी अदर अलाउंस भी उसको मिलती है कांता को। वह संडे के दिन भी ऑफिस में नहीं जाती है और उसे उस दिन पेड हॉलीडे यानी कि सवेतन अवकाश भी मिलता है। और कांता जो है जब नौकरी स्टार्ट की थी तब उसे एक अपॉइंटमेंट लेटर यानी नियुक्ति पत्र दिया गया था, जिसमें नौकरी संबंधी टर्म्स एंड कंडीशन का उल्लेख लिखा था उस अपॉइंटमेंट लेटर में। इस तरह से कांता एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में यानी कि संगठित क्षेत्र में कार्य करते थे वो। ठीक है, तो हम जाने कि किस तरह से कांता ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते थे और क्या क्या उसको फैसिलिटी मिलते हैं। अब इसी के विपरीत में है एक कमल है, जो एक क्या है, वो एक किराना दुकान में डेली वेज पर काम करने वाला एक लेबर की तरह है। वह सुबह साढ़े सात बजे से से दुकान पर जाता है और शाम को आठ बजे तक काम करता है और उसे मजदूरी के अलावा कोई भी और अलाउंस या भत्ता नहीं मिलता है। और वह जिस दिन काम नहीं करता है उस दिन उसकी मजदूरी उसे नहीं मिलती है, पेमेंट उसको नहीं मिलता है और उसे कोई छुट्टी या फिर पेड हॉलीडे नहीं मिलता है और उसे कोई भी औपचारिक पत्र भी नहीं मिला था जी नियुक्ति के समय में जब दुकान पर वो नियुक्त किया जा रहा था तो। और उसे एम्प्लॉयर किसी भी समय काम से हटने के लिए कह सकता है। तो इस तरह से हम देखें कि कमल क्या है, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर यानी असंगठित क्षेत्र में काम करता है, जिसका गारंटी भी नहीं ले रही है सरकार। तो हम देखते हैं कि कांता एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करती है, जहाँ पर क्या है कि रोज़गार की अवधि जो समय है, जो नियमित होती है वो, और यह सेक्टर गवर्नमेंट द्वारा रजिस्टर्ड होता है। ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है जो गवर्नमेंट द्वारा रजिस्टर्ड होते हैं और उन्हें गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन का उसको फॉलो करना होता है। जैसे में रूल रेगुलेशन के रूप में फैक्ट्री एक्ट यानी कारखाना अधिनियम, फिर मिनिमम वेज एक्ट न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, और फिर पेमेंट ऑफ ग्रेजुएटी एक्ट यानी सेवानुदान अधिनियम, फिर शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट का भी पालन करना होता है। तो इस तरह से के सेक्टर को हम ऑर्गेनाइज सेक्टर कहते हैं, ठीक है। जहाँ पर सब फैसिलिटी मिले और गवर्नमेंट में रजिस्टर्ड हो, ये सब क्या है, ऑर्गेनाइज सेक्टर है, ठीक है। और कुछ लोग किसी के द्वारा नियोजित नहीं होते हैं, बल्कि वे स्वतः काम कर सकते हैं, परंतु वे भी अपने को सरकार के समक्ष रजिस्टर्ड कराते हैं और गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन का भी फॉलो करते हैं, ठीक है। फिर है ऑर्गेनाइज सेक्टर के कर्मचारी लोग को रोजगार सुरक्षा का भी लाभ मिलता है। उसे एक निश्चित समय तक ही काम लिया जाता है, उसे ज़्यादा समय तक नहीं लिया जाता। अगर ज़्यादा समय तक लिया जाए तो उसको, अगर उसको निश्चित समय से अगर अधिक समय तक काम करने हैं तो उनको अतिरिक्त वेतन जो दिया जाता है उनको, ठीक है। और एम्प्लॉयर यानी जो नियोक्ता से और भी अदर बेनिफिट मिलते हैं उसको, जैसे में पेड लीव माने सवैतनिक छुट्टी, फिर पेमेंट ड्यूरिंग हॉलीडे यानी अवकाश काल में भी पेमेंट उसको मिलता है, फिर प्रोविडेंट फंड रहता है उसके लिए, ऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए ऐसा प्रोविडेंट फंड यानी भविष्य निधि, फिर ग्रेचुइटी यानी सेवानुदान का भी लाभ मिलता है और मेडिकल का भी बेनिफिट दिया जाता है उसको। ये सब ऑर्गेनाइज सेक्टर में मिलता है। और जब वे रिटायर जो होते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर से तो उन्हें एक पेंशन भी मिलता है अंत में, ठीक है। इस तरह से ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं लोग और उनको बेनिफिट इस तरह से है, ठीक है। फिर लेकिन इसके एक विपरीत जो था कमल, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में यानी असंगठित क्षेत्र में काम करता था। तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो है, जो एक छोटी छोटी और बिखरी हुई इकाई के रूप में होती है वो, जो गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर होता है। वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर को गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं करती है। इस सेक्टर के रूल एंड रेगुलेशन होते हैं, किंतु उस, उसका फॉलो नहीं किया जाता है। नियम तो बहुत बन जाता है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में फॉलो नहीं किया जाता है। और इस सेक्टर में <clears throat> वर्कर को मिनिमम वेतन पर, कम वेतन पर रखा जाता है और यह रेगुलर भी नहीं होता है। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में रेगुलर भी नौकरी नहीं मिलती है। यहाँ पर ओवर टाइम काम करने का, पेड लीव या फिर हॉलीडे या फिर बीमारी के कारण छुट्टी का कोई भी प्रावधान नहीं है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। और यह रोज़गार सुरक्षित भी नहीं है। इस सेक्टर में लेबर को बिना किसी काम, किसी कारण से ही उसको हटाया जा सकता है। बिना कोई कारण के भी चाहा जाएगा तो हटा दिया जाएगा अनऑर्गेनाइज सेक्टर से। ठीक है, इस सेक्टर में काफ़ी संख्या में लोग अपने अपने छोटे कार्यों में स्वतः ही नियोजित होते हैं। इसी तरह से जो किसान लोग हैं, फार्मर लोग हैं, जो अपने खेतों में काम करते हैं और ज़रूरत के अनुसार लेबर को लगाते हैं, तो फिर नहीं भी लगाते हैं, जितना ज़रूरी हुआ उसी के अनुसार लेबर का यूज करते हैं हम लोग। ठीक है, इस तरह से हम ऑर्गेनाइज और इन अनऑर्गेनाइज सेक्टर के बारे में <clears throat> जाने हैं। तो दोनों में डिफरेंट क्या है इसके बारे में जान लेंगे, ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। तो फर्स्ट नंबर में है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर को गवर्नमेंट रजिस्टर्ड करते हैं, ठीक है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर को कोई रजिस्टर्ड नहीं करता है। ठीक है, फिर सेकंड में ऑर्गेनाइज सेक्टर में टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट को फॉलो किया जाता है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कोई भी टर्म्स और ऑफ एम्प्लॉयमेंट को फॉलो नहीं किया जाता है। ठीक है, फिर थर्ड में है ऑर्गेनाइज सेक्टर के के Factory Act, Minimum Wage Act को फॉलो किया जाता है। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ये सब कोई भी एक्ट को फॉलो नहीं किया जाता है, ठीक है। फोर्थ में ऑर्गेनाइज सेक्टर में में फिक्स्ड वर्किंग आवर्स होते हैं और हेल्थ फैसिलिटी भी होता है ऑर्गेनाइज सेक्टर में, और पेड लीव और जॉब सिक्योरिटी भी होती है। लेकिन ठीक इसके विपरीत में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। फिर जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है जो जो सरकार के द्वारा तो नियमित हो करती है रेगुलर, और इसका उद्देश्य जो होता है ऑर्गेनाइज सेक्टर का कि लाभ कमाने के साथ साथ, प्रॉफिट कमाने के साथ साथ ही लोगों को कल्याण करना भी होता है। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो प्राइवेट कंपनियाँ के नियंत्रण में जो होती है, उसका मुख्य उद्देश्य होता है सिर्फ लाभ कमाना ही, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। वो लोगों को कल्याण के बारे में कुछ नहीं सोचता है प्राइवेट कंपनी वाला, वो अपना सिर्फ प्रॉफिट सोचता है, ठीक है। फिर ऑर्गेनाइज सेक्टर में एग्जाम्पल के तौर पर बैंक्स हो गया, स्कूल या हॉस्पिटल एक्सेट्रा। फिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर में एग्जाम्पल के तौर पर शॉप वर्कर्स, वेंडर्स या फैक्ट्री वर्कर्स एक्सेट्रा, ठीक है। तो आज हम लोग जाने organise sector and unorganised sector के बारे में। ओके।